इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है दर्द, सूजन और सूजन को दूर करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा, यह प्रभावी रूप से मांस्पेशियों की जकरन या एंठन से राहत देता है, जिससे मांस्पेशियों की गती में सुधार होता है। यह मस्तिश्क में रासायनिक संदेश्वा हकों को अवरुद करके काम करता है जो हमें बताते हैं कि हमें दर्द है। इसे सबसे अधिक लाव प्राप्त करने के लिए निर्धारित रूप में ले। आवश्चक्ता से अधेक या अधिक समय तक न ले क्यूंकि या खतरनाक हो सकता है। सामान्य तोर पर आपको कम से कम समय के लिए काम करने वाली सबसे कम खुराक लेनी चाहिए। यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बहतर अधिक सक्रिय, जीवन की गुनवत्ता प्राप्त करने में मदद करेगा। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचले या तोड़े नहीं। ओटसिब टी-एच टैबलेट भोजन के साथ या बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है। लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। ओटसिब टी-एच टैबलेट दो दवाओं का एक मिश्रन है हटोरिकोकसीब और थियोकोल कोकोसाइड जो दर्द से राहत दिलाता है और मांस्पेशियों को आराम दिलाता है। अटोरिकोकसीब एक नौन स्टेरायल एंटी इंफलेमेटरी ड्रग यानि की एनसे आईडी है जो दर्द और सूजन यानि की लालिमा और सूजन पैदा करने वाले कुछ कैमिकल मेसेंजर को निकलने से रोकता है। थियो कोल्चिकोसाइड मांस्पेशियों को आराम देने वाला है। यह मांस्पेशियों की जकरन या एंटन को दूर करने और दर्द और मांस्पेशियों की गती में सुधार करने के लिए मस्तिशक और रीर की हड़ी के केंद्रों पर काम करता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करें, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल को, टन ओन ओल पर सेट करें, धन्यवाद